जी इस पर तो मैं ये कहना चाहूंगा पूरे अपने देश्वासियों को चाहे वो हिंदू समाज से हो या मुस्लिम समाज से हो कि हमें भारत के लोकतंत्रे का ख्यार लगते हुए एक प्लेटफॉर्म पर जमा होकर कि इसका कोई बढ़िया रास्ता निकालना चाहिए जिससे हमारी डेमोक्रेसी भी बची रहे और मुहबत भी बरकरार रहे हैं और यही हमारे मुल्क की पहिचान है कि हमारा मुल्क पुरी दुनिया में इसी भाई चारगी और प्रेम और मुहबत की विए से पहिचाना जाता है मुझे समझ में नहीं आता हमारी सरकार सबका सास सबका विकास की सरकार है और चुकि मैं फुद एक मुस्लिम समाज से आता हूँ और मेरे जो धरम गुरू हैं चाहे वो किसी चुकि हमारे आफी तमाम अलग-अलग फिरके हैं तो हम सबके पास जाते हैं शिष्टा चार भेट क करते हैं सरकार की योजनाये हमारी जो चल रही है उस पर विचार करते हैं उनसे पूछते हैं कुछ की उनकी समाझ में क्या चीजों की ज़रूत है च्युकि हम सरकार के मंत्री हैं और वो हमारे से उम्मीद रखते हैं dois सबका साथ सबका रिकास की सरकार है इसलिए अब उसको लोग दूसरी नज़र से देखने लगते हैं उसके दूसरे माने निकालने लगते हैं मुझे लगता है कि यह सब बड़े पतिश्टित लोग हैं इनके पास जाने से सवाल आप दरूर पैदा कर सकते हैं लेकिन मैं जाता करता हूँ चुकि वो लोग बड़े लोग है कोई प्रोफेसर है कोई डीन है कोई मौलाना है तो यह सब लोग समाज के पतिश्चित लोग है इस दोरां कि आपने उनके मन की बात टोलने की कोशिस नहीं की कि वो आध्याम मंदिर बने क्या आम तोर से सभी जो भी मैं देख रह हैं वो लोग तो मैंने मकस्द यह कि जब उनकी विचारी आ रहा है तो मुझे लगता है कि यह लोग आगे आते हैं आपने देखा होगा आज एक बयान आया है आज ही मैंने देखा है बयान नजवी के मौलाना सल्मानुसेंस साब का बयान है उन्होंने कहा है कि मस्जिद को किया जा सकता है इस तरह की बात की है तो वो चुकिष धार्मिक गुरू है ना हमारे उनको धरम के बारे में पता है वो जानते हैं कि क्या इस्तिति योगी सरकार के मंत्री मौसिर रजा आज कल मुस्लिम मौलानाओं से मुलाकात कर सूचियां पटो रहे हैं बताय जा रहा है लेकि इस मुलाकात के पीछे राम बन्गर आंगोलंग को एक लेख़ार पर लाकर खल निकालनी की हैं अलाकि जब उनसे बात की गई तो उन्होंने साप कहा कि वह केवल मुलाकात कर रहे हैं इसमें कोई राज़ित नहीं देखी जानी चाहिए लेकिन उनकी मुलाकात के